दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका RN Kushwaha YouTube channel में। दोस्तों आज आप देख रहे हैं मेरे बगल में ये आम का पौधा है और इस टाइम पे बहुत लोग गलती कर रहे हैं कि आम के पौधे पे फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं। दोस्तों कभी भी इस टाइम पे आपको आम के पौधे पे फर्टिलाइजर यूज नहीं करना है, क्योंकि ये चल रहा है जनवरी का महीना और इस समय अगर हम आम के पौधे पे फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो दोस्तों कहीं ना कहीं रिस्पांस मुझे बहुत गलत मिल सकता है। फर्टिलाइजर की अगर हम बात करें दोस्तों, फर्टिलाइजर में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास ये बहुत मुख्य अहम तत्व तो होते हैं तीनों, और जो भी फर्टिलाइजर हम यूज करते हैं तो ज़्यादा मात्रा में हमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास ये तीनों मिल ही जाते हैं। दोस्तों इस पे हम बात करेंगे और क्यों नहीं यूज करना चाहिए इस पे भी हम बात करेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page है तो Facebook page को भी आप फॉलो जरूर कर दें। दोस्तों अगर मैं बात करूं तो ये जनवरी का चला महीना और जनवरी के महीने में आप अपने पौधे के ऊपर इस टाइम पे बिल्कुल फर्टिलाइजर ना यूज करें। उसमें आपको क्या यूज करना है, अगर यूज करने का समय मैं आपको बता दूं तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और रहेगी बात दिसंबर, 15 दिसंबर से पहले आपको फर्टिलाइजर यूज कर लेना है। क्योंकि जब हम फर्टिलाइजर की बात करेंगे तो फर्टिलाइजर पे आप क्या यूज करेंगे, अगर गमले में पौधा लगा रखे हैं तो आप यूज करते होंगे बोन मिल यूज करेंगे, वर्मी कंपोस्ट यूज करेंगे, काउडंग कंपोस्ट यूज करेंगे, यहाँ तक किचन वेस्ट कंपोस्ट यूज करेंगे, पत्तों वाली खाद यूज करेंगे, यही सब चीज़ें यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि एनपीके जो 15-15 आता है, जो 20-20 आता है, ये सब चीज़ें यूज करेंगे। तो सभी में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश की जो रेशियो होती है दोस्तों वो अधिक होती है और इसको आपको यूज करना सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 15 दिसंबर से पहले। बाद में यूज करते हैं तो क्या होगा दोस्तों, पौधे को नुकसान तो कुछ नहीं होगा। अगर पौधा आपका साल से डेढ़ साल पुराना है तो कोई नुकसान नहीं होगा, पौधा हेल्दी भी होगा। लेकिन एक नुकसान आपको ये हो जाएगा कि आपको इस टाइम पे जनवरी के महीने में, फरवरी के महीने में आपके पौधे पे फ्लावर आते हैं और दोस्तों फर्टिलाइजर अगर नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास ये यूज कर देते हैं या जो मैं फर्टिलाइजर का नाम लिया हूँ ये सब चीज़ अगर यूज कर देते हैं तो इसमें क्या है कि इसमें दोस्तों यूज करने से कल्ले की संख्या तेजी से बढ़ने लगेगी। तो इसको आप गलती से नहीं यूज, हाँ सरसों खली का पाउडर भी लोग यूज करते हैं, उसको भी यूज नहीं करना है। यूज करने का मैंने समय बता दिया, उस समय यूज करिए। इस टाइम पे आपको क्या यूज करना है दोस्तों, इस टाइम पे आप अपने पौधे पे अगर हो सके तो केवल ओनली वन जनवरी, 15 जनवरी से पहले ही, उसके बाद भी दोस्तों यूज बिल्कुल आपको नहीं करना है। 15 जनवरी से पहले ही अपने पौधे पे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का आप यूज कर दीजिए। अगर आप नहीं यूज किए हैं तो मैं उनके बता रहा हूं कि अगर यूज नहीं किए हैं तो उनके लिए माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आप यूज कर दीजिए। हाँ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात है दो दोस्तों अगर गमले में अगर पौधा हम लोग लगाते हैं, गमले में पौधा अगर आप लगाए हैं तो उसके लिए माइक्रोन्यूट्रिएंट सबसे बेहतरीन है सीविड फर्टिलाइजर, या लिक्विड फॉर्म में या दानेदार फॉर्म में, दोनों फॉर्म में आप यूज कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं जो लोग बाग में लगा रखे हैं पौधा, बाग में जो लोग लगा रखे हैं पौधा तो वो आयरन हो गया, जिंक हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ये अलग अलग से लेके उसको यूज कर सकते हैं। ज़्यादा मात्रा में दोस्तों लोग यूज करते हैं, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में जब यूज करते हैं अपने पौधे में जो बाग में लगा रखे हैं तो उनको दोस्तों कम से कम डेढ़ से दो मीटर की दूरी पे उन पौधे की मिट्टी की करके गुड़ाई, और गुड़ाई करने के बाद इन सब चीज़ों माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का यूज कर देना है। उसके बाद दोस्तों हम आपको बताते हैं कि जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हम यूज कर रहे हैं, हम क्या यूज कर रहे हैं। देखिए हम सबसे पहले बाल्टी ले लिए, बाल्टी लेने के बाद इसमें हम लेते हैं तीन से चार लीटर पानी, पानी हो गया। उसके बाद हम सीविड फर्टिलाइजर देखिए हम ले रखे हैं। सीविड फर्टिलाइजर आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, मार्केट में जो भी अच्छी कंपनी का होगा आप ले सकते हैं। देखिए हम ये सीविड फर्टिलाइजर है और सीविड फर्टिलाइजर को पर लीटर ये दो एम एल के हिसाब से हम इसमें डाल देते हैं, क्योंकि आप जो भी सीविड फर्टिलाइजर मार्केट से लेके आइएगा उसका मैनुअल पढ़ लीजिएगा, उस पर क्या इसका डोज लिखा हुआ है। तो, तो इसमें हम आठ एम एल इसमें हम डाल दिए। डालने के बाद इसको घोल लेते हैं और घोलने के बाद दोस्तों हम पौधे में इसका प्रयोग कर देते हैं। प्रयोग की बात है तो पौधा दोस्तों अगर बड़ा है तो आप उसे 200, 300, 500 एम एल तक भी दे सकते हैं। अगर चार से पाँच साल पुराना पौधा है तो एक लीटर भी आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। छोटा पौधा है तो आप उसे 200, 300 एम एल दीजिए। देखिए इस तरीके से हम देते हैं और देने के बाद दोस्तों एक काम ये करना है कि इसी तरीके से जो मैंने दो एम एल पर लीटर लिया था पानी में, देखिए वो घोल लेते हैं और घोलने के बाद इसको स्प्रे पंप में हम भर लेते हैं और भरने के बाद इसका हम छिड़काव कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे बनाना मैंगो पे देखिए फ्लावर निकलना ये शुरू हो रहा है। देखिए इसका जो जिसे मुंह बोलते हैं, मुंह बनना ये शुरू हो रहा है। तो इस टाइम पे हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का इसका छिड़काव अच्छे तरीके से हम कर देते हैं। तो ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का छिड़काव करते हैं तो आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा इस टाइम पे, खास तौर से पंद्रह जनवरी से पहले। अगर पंद्रह जनवरी जब बीत जाए दोस्तों होता क्या ना कि ये जनवरी और फरवरी में दोनों बिल्कुल समय होता है इसका फ्लावर का, और जब फ्लावर आता है तो आपको कोई फर्टिलाइजर आपको यूज करने की जरूरत आपको नहीं है। हाँ, खास तौर से बनाना मैंगो पे फ्लावर ज़्यादा पहले चले आते हैं और बाकी काटीमोन हो जाए, बारी इलेवन हो जाए, तो इसमें अभी फट इसमें अभी आने का समय कब कब जनवरी का लास्ट महीने में आता है। तो इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ध्यान रहे, फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर में दोस्तों जब भी हम फर्टिलाइजर की बात करते हैं ना तो उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात कर रहे हैं तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आप यूज कर सकते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं ये दानेदार फॉर्म में है, तो दानेदार फॉर्म में भी इसको आप यूज कर सकते हैं। करना क्या है कि हल्के हल्के मिट्टी की गुड़ाई करिए और मिट्टी की गुड़ाई करने के बाद ये चारों तरफ इसको आप यूज कर दीजिए और यूज, यूज करने के बाद दोबारा इसकी मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। दोबारा मिट्टी गुड़ाई करने के बाद जरूरत पड़ने पे आप दे दीजिए पानी।
आप यह भी कह सकते हैं कि इसको लिक्विड बना के यूज कर सकते हैं। जी हाँ, इसको लिक्विड भी बना के यूज कर सकते हैं। जैसे लिक्विड बनाने के लिए करना क्या है कि अगर आप ले लीजिए थोड़ी सी पानी, या पानी एक लीटर भी ले सकते हैं और थोड़ी सी पानी भी ले सकते हैं। लेने के बाद करना क्या है कि अगर इसको हमको मिट्टी में यूज करना है तो उसके लिए बता रहे हैं, स्प्रे भी इसको कर सकते हैं, लेकिन मिट्टी में लिक्विड बना के इसको कैसे यूज करते हैं पहले मिट्टी का सुन लीजिए। सबसे पहले करना क्या है, हमको थोड़ी सी ले लेना है पानी, और थोड़ी सी पानी लेने के बाद इस ड्राई फॉर्म को हमको लेना है दस ग्राम, मीन्स कह सकते हैं एक टेबल स्पून, और इसमें डाल देना है। तो डालने के बाद कम से कम दो से तीन घंटा इसको छोड़ देना है। छोड़ देंगे तो अच्छे तरीके से ये घुल जाएगा। जब ये घुल जाएगा तो उसके बाद इसमें आपको तीन लीटर पानी मिला के और इसकी मिट्टी में डाल दीजिए। अगर इसको लेते हैं एक लीटर पानी, एक लीटर पानी में दस ग्राम घोलते हैं तो दो लीटर पानी और मिलाइए और मिला के उसकी मिट्टी में डाल दीजिए। अब बात है दोस्तों इसको छिड़काव करने के लिए, तो छिड़काव करने के लिए करना क्या है कि लेना है इसको भी थोड़ी सी पानी, और थोड़ी सी पानी में इसको डाल देना है मात्र केवल पाँच ग्राम। ये आपको ध्यान देना है, पाँच ग्राम उसमें डाल के दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देना है। और छोड़ने के बाद अगर थोड़ी सी पानी लिए रहेंगे तो उसमें दो लीटर पानी मिलाइए और पानी मिलाने के बाद उसको अच्छे तरीके से घोलिए, घोलने के बाद छान लीजिए और छानने के बाद इस लिक्विड को छिड़काव कर दीजिए। एक बात और है कि अगर एक लीटर पानी में इतनी पाँच ग्राम मात्रा मिक्स करते हैं तो बस एक लीटर और पानी मिला के छान के उसका छिड़काव कर दीजिए। दोस्तों पानी की अगर बात करें तो इस टाइम पे पानी का आपको विशेष तौर से ध्यान देना है, खास तौर से जब आपका पौधा फ्लावरिंग स्टेज पे आ रहा है। तो अगर ज़्यादा मात्रा में पानी देंगे तो दोस्तों हुआ क्या, फूल झड़ जाएंगे। हाँ, एक बात और है, अगर कम मात्रा में भी पानी देंगे तो भी फूल डिस्टर्ब होगा। मीन्स आम के पौधे की मिट्टी जो है ना, उसकी मॉइस्चर को आपको बना के रखना है। इस बात को आपको विशेष तौर पर ध्यान देना। हाँ, मॉइस्चर बनाने के लिए आपको बस आप चेक करते रहिए कि मिट्टी बिल्कुल ड्राई तो नहीं होगी ना, बिल्कुल ड्राई भी नहीं रखना है और बिल्कुल नम भी नहीं रखना है। बहुत लोग गलती करते हैं कि रेगुलर पानी दो दिन पे, एक दिन पे, तीन दिन पे दे देते हैं। लोगों को लगता है कि सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में ये दो दिन तीन दिन पानी दे चाहिए। दो से तीन दिन पे भी पानी देंगे तो भी नुकसान है। कम से कम इस टाइम पे एक सप्ताह दस दिन का गैप करिए। अगर गमले में लगा रखें तो, अगर जमीन में लगा रखें तो दोस्तों उसकी बात अलग है, उसमें बहुत पानी देने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जब देते हैं फर्टिलाइजर तभी पानी आप दीजिए। हाँ, एक चीज और आपको बताते हैं कि इस टाइम पे जिनके पौधे पे फ्लावर आ चुके हैं और फ्लावर के साथ दोस्तों वो कन्वर्ट हो चुके हैं मोजर में, तो मैं आपको बता दूं कि जब वो बन चुका है मोजर तो उस समय आपको कोई कीटनाशक या कोई फंगिसाइड का यूज नहीं करना है, क्योंकि आप समझ नहीं पाते हैं। होता क्या है कि जब मोजर आता है तो आप कीटनाशक या ऑर्गेनिक ही हो या केमिकल, कोई भी आपको यूज नहीं करना है। आप यूज कर देते हैं तो उसमें जो पोलिनेशन की जो क्रिया होती है ना वो दोस्तों रुक जाती है, और नहीं भी रुकती है ना तो होता क्या है कि जब जैसे छोटी छोटी जो अमियाँ होती बन जाती है तो, तो वही झड़ जाती है। तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करना। हाँ, इसका छिड़काव करना है। इस टाइम पे देख सकते हैं जो पौधा मेरा मुंह बना हुआ है, इस टाइम पे इसको यूज आप कर सकते हैं कीटनाशक फंगिसाइड। और कीटनाशक की हम बात करें तो बहुत बेहतरीन कीटनाशक दोस्तों बेबरिया बेसियाना, ये लिक्विड, ये पाउडर फॉर्म में भी आता है, लेकिन दोस्तों पाउडर फॉर्म में मैं यूज करता हूँ रिस्पांस मुझे नहीं मिलता है। लिक्विड फॉर्म में यूज करते हैं रिस्पांस बढ़िया मिलता है। अब लिक्विड फॉर्म में उसका यूज करिए। और फंगिसाइड में ट्राइकोडर्मा दोस्तों बेहतरीन काम करता है, तो इन दोनों को अपने आम के पौधे पे यूज करिए, रिस्पांस बहुत अच्छा मिलेगा। जो मुंह बना इस कंडीशन पे आप फंगिसाइड और कीटनाशक का दोनों का यूज कर सकते हैं और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों गलती इस टाइम पे बिल्कुल आप ना करें फर्टिलाइजर देने का। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा होगा ना तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।